देगो राहूल और सुनिया जी मैं तुमारे भरोसे पे इस ट्रेक्टर को ले रहा हूँ असल में मैं लेने को तो नया भी ट्रेक्टर ले सकता था लेकिन मुझे नय ट्रेक्टरों पे बिल्कुल भरोसा नहीं है बैसे ये ट्रेक्टर तुमने कब खरीदा था राहूल कितना पुराना ट्रेक्टर है ये तुमारा अरे मोधी जूट बोलने से क्या फाइदा मुझे तो पता है ने इसकी सन कौन सी सन में खरीदा गया है मम्मी जी आप बताना मोदी जी को ये ट्रेक्टर अपनोंने कब खरीदा था कौन सी सन में और ये देगने में तो बहुत पुराना ट्रेक्टर लग रहा है कम से कम इसकी तारीक तो पता चले कौन सी तारीक में कौन सी सन में खरीदा था इसे और आप पैसे भी जादा मांग रहे हो और ये 600 रुपे जादा है मैं 500 रुपे दूँगा इस ट्रक्टर के कह देता हूँ देखो मोधी जी मैं तो जूट बोलूंगी नहीं असल मैं जब मैं यहाँ पर आई ती इंडिया में तब ये ट्रक्टर था मुझे लगता ये राउल की दादा जी ने खरीदा था तारीक उरीक तो हमें पता नहीं है इसके कागज उगज भी सब गुम हो गए और तुम्हें लेना हो या ना लेना हो मैं 600 रुपे में इस ट्रक्टर बेचूंगी 500 रुपे में नहीं बेचूंगी अरा सोनिया जी हम इतनी दूर से ट्रक्टर खरीदने के लिए आए 100 रुपे की तो डिस्कॉंट करतो हमें जादा नहीं कह रहा हूं सिर्फ 100 रुपे की 500 रुपे में दे दो ये ट्रक्टर अच्छा ये बताओ इस ट्रक्टर के गेर एकसीलेटर सब कुछ ठीक है की नहीं है देखो मोदी जी मैं इस बारे में आप से कुछ नहीं कहूंगा बो देखो हमारा ड्रैबर है हमेशा से ट्रक्टर उसी ने चलाया है अखलेस नाम है उसका उससे पूछ लो सारी चीज बो ही बता देगा एकसीलेटर के बारे में गेर के बारे में सब कुछ बता देगा बो चलो राहूल ये पैसे पगड़ो 600 रुपए ट्रक्टर में रहा हुआ और भाई साब आप ये बताओ ट्रक्टर पे बैठी हो ट्रक्टर आप ही चलाते थे जी हाँ मैं राहुल जी के ट्रक्टर पे 10 साल से ड्राइबरी कर रहा हूँ इनका ट्रक्टर मैं ही चला रहा हूँ बाइसे बाइसा भी एक गंटे में ट्रक्टर कितना तेल खा लेता है हम इसमें डीजल या तेल डालते ही नहीं है ये तो बिना डीजल और तेल के चलता है वो कैसे समझा नहीं मैं बिना तेल की कैसे चलता है ये ट्रक्टर वो भाई सा भाई से चलता है इसके आगे एक ट्रक्टर लगाना पड़ता है वो इसे खीषता है तो ये चलता है ये खुद तो चली नहीं पाता ये तो बूरा हो गया अब 600 रुपए में आपको चलता फड़ता ट्रक्टर थोड़ी मिलेगा जैसे बूरे को लाठी की जरूरत होती है इसी दूसरे ट्रक्टर की इसे जरूरत परती है चलने के लिए बाई लोगो वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो अरे लानू जी आज तो बहुत लंबी लेन लग गई गैसलेंडर की जहां तक नजर जा रही है पूरे एक किलो मीटर तक आदमी आदमी खड़ाव वाए इसका मतलम मैं अपने घर से थोड़ा लेट निकल के आया लानू जी कल मैं नितीज कुमार जी ने जो बंडारा कराया था बही पर चला गया था बहां से काफी रात में आया इसलिए सुवा मेरी आख बहुत लेट खुली और जैसी पता चला एलॉन जुआ के आज गई सिलेंडर की गाड़ी आई है मैंने भाग लगा दी जब यहां कर देगा तो एक किलो मीटर तक लें लगी वी है गई सिलेंडर लेने वालों की अरे राहूल और अमिस्ता जी अरे अगर पीजे लगूंगा तो पूरे दिन बर में नंबर आएगा थोना थोना सा गैप कर लो अपने बीच में यही पर मैं खड़ा हो जाता हूं किसी को पता काम ही नहीं जलेगा देखो मोदी जी जब आप आराम से घर पर खटिया पर सो रहते तब उसी टेम से हम यहाँ पर लगे वी हैं दो घंटे हो गए हमें लेन में लगे लगे हम तो बीच में नहीं लगाएंगे तुम्हें बिलकुल राहूल तुम सही कह रहो मोदी जी तुम लाश्ट में जाके लगो लाश्ट में यहाँ पर हम नहीं लगांगे तुम्हें बीच में चलो कोई बात नहीं है तुम्हारा भी कभी न कभी काम पढ़ेगा नहीं योगी जी और अखलेस अखलेस बीच में सिलेंडर थोड़ा गैप कर लो बही पे मेरा सिलेंडर रग दो मैं लियन में लग जाता हूं आके ऐसा कोई चकर नहीं है मोधिजी सुवे से गैज सिलेंगर लेने के लिए हम लियन में लगे हैं आप भी जाकर बही पर शुरू में लगो ऐसे तो कोई भी कहीं पर आकर लग जाएगा देखो मोधी जी इसमें बुरा बानने वाली कोई बात नहीं है अभी राजनास सिंग जी भी कह रहे थे आकर के हमें बीच में लगा लो यहां पर जब हमने मना कर दिया लगाने को यहां बीच में तो वो लाश्ट में लगें जाकर और आप जितना लेट करोगे उतनी लंबी लैन होती जाएगी जाओ जल्दी लग जाओ पीछे जाकर चलो कोई बात नहीं है अगलेस मत लगाओ तुम अपने बीच में मुझे आज तो बड़ा गणबल हो गई बहुत टेम लगेगा स्लेंडर लेने में कहां से मुझे गहरी नींद आ गई अरे उबैसी जी और केजरि में नहीं लगाओंगा मोधी जी को आखिर में लगो मोधी जी जाकर और भाई लोगो वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो